सर्दियों में हरी भरी मेथी खूब खाना चाहिए, इससे कब्ज की, गैस की समस्या दूर होती है और भूख भी खूब लगती है। तो नियमित रूप से मेथी का सेवन करना चाहिए। तो इसके लिए हमने ली है मोटे तले की कढ़ाई। इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल, आधा चम्मच डालेंगे जीरा। यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं जैसे गोभी, आलू, गाजर और मटर। आप यहाँ पर सेम भी डाल सकते हैं, सेम आज नहीं थी इसलिए मैंने नहीं डाला। तो सभी सब्जियों को सबसे पहले तो हम तेल में एक बारी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो सभी सब्जियों को हम आधा से एक मिनट तक हाई फ्लेम पर मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मेथी। तो मेथी को हमने अच्छे से साफ करके इसको धो करके काट लिया है और अब हम इसका इस्तेमाल करेंगे। तो ये काम आप पहले से करके रख लीजिएगा। अब हम मेथी डालेंगे और मेथी को सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक आपको स्टार्टिंग स्टेज पर ही डालना है, इससे जो सब्जियां हैं वो जल्दी गल जाएंगी और हमारी सब्जी जल्दी बन भी जाएगी। तो नमक को भी हम मिक्स कर देते हैं। अब हम इस तरह की प्लेट या लिड ले लेंगे जिससे पूरी सब्जी कवर हो जाए और इसको हम ढक देते हैं। फ्लेम को बिल्कुल लो करेंगे। लो फ्लेम पर कम से कम चार पाँच मिनट के लिए हम इसको पकने देंगे। चार पाँच मिनट बाद हम एक बार चेक कर लेते हैं कि जो आलू हैं वो गले या नहीं। इनफैक्ट सभी सब्जियां अच्छे से गल जानी चाहिए, तब तक आपको लो फ्लेम पर इनको पकाना है। तो आप देख सकते हैं जो सब्जियां हैं काफ़ी अच्छे से पक चुकी है। हम एक आलू को चेक कर लेते हैं, ये देखिए बहुत अच्छे से पक गई हैं। लेकिन अभी आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी पानी है, तो कोई बात नहीं, सब्जियां पक गई हैं। अब हम इनको हाई फ्लेम पर पकाने वाले हैं। लेकिन हाई फ्लेम पर पकाने से पहले हम इसमें मसाले डालेंगे। तो मसाले में सबसे पहले तो हम डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। तो बिल्कुल बेसिक मसाले हमें इसमें डालने हैं। आधा चम्मच के लगभग हम डालेंगे गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच लगभग डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हम हल्दी डालेंगे। हल्दी ऑप्शनल है, कुछ लोग नहीं डालते हैं, मैं भी कभी-कभी डालती हूँ, कभी-कभी नहीं डालती हूँ, मन के ऊपर है जैसा मुझे करना होता है। फिलहाल मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है। फ्लेम को बिल्कुल हाई रखना है और हाई फ्लेम पर हम मसाले को पहले तो सब्जी में मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद अब हम सब्जी को कलहारेंगे। कलहारने से सब्जी का जो सौंधापन है वो बढ़ेगा, टेस्ट अच्छा होगा और जिसमें पानी था ना वो भी सारा सूख जाएगा। तो इसी तरह से आप थोड़ा सा छोड़ दें, फिर जब ये नीचे की तरफ थोड़ी सी कलर जाए फिर आप इसको एक बारी चला दें करछली से। इसी तरह से आपको कम से कम तीन चार मिनट तक अच्छे से मेथी को कलहारना है। तीन चार मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं मेथी काफ़ी सूखी सी हो गई है और बहुत अच्छे से कलर भी गई है। इसका जो पानी है वो भी पूरा एब्जॉर्ब हो चुका है। इसीलिए मोटे तल की कढ़ाई ली थी। मोटे तल की कढ़ाई में ये थोड़ी बहुत चिपकती है तो वो आसानी से छूट भी जाती है। तो जितनी अच्छे से मेथी कलरेगी उतनी ही बढ़िया स्वादिष्ट लगेगी और इसमें कड़वाहट भी बिल्कुल भी नहीं रहेगी। तो लीजिए तैयार है हमारी मिक्स वेज मसाला मेथी। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, बहुत ही हेल्दी है। इसमें हमने सभी सब्जियों का इस्तेमाल किया है।
और बहुत ही टेस्टी लगेगी। आप भी इस तरह से ज़रूर ट्राई करके देखें। नियमित रूप से मेथी का सेवन करें, साथ में एक दाल बना लें। तो सादा खाना के साथ आप इसे बनाइए, जैसे रोटियाँ हुई जो रोज़ाना में हम लोग बनाते हैं, बहुत ही अच्छी लगेगी। तो आप भी इसे ज़रूर बनाएँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये मेथी की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।